नमस्ते, मेरा नाम उमेश है और Umesh Talks यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि Ration Card के लिए नए नाम आप जोड़ना चाहते हैं, मतलब कि Ration Card नया बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म जो है ऑनलाइन बिहार में स्टार्ट हो गया है। तो मैंने जो है दो वीडियो आपको बनाकर दे दिया है कि Ration Card में आप अप्लाई करना चाहते हैं तो किस तरह से कर सकते हैं। दूसरा वीडियो मैंने आपको बनाया था और क्लियर करके बताया था कि अगर आप Ration Card में नया सदस्य का नाम जोड़ना चाहते हैं, डिलीट करना चाहते हैं, तो उसके लिए अभी ऑनलाइन कोई भी प्रक्रिया नहीं है, आपको ऑफलाइन प्रपत्र ख भर के आरटीपीएस पे जमा करना होगा। अब ऑनलाइन के रिगार्डिंग आप में से काफ़ी सारे लोगों का कमेंट आया हुआ है, अलग-अलग कमेंट है। जैसे कि कुछ कमेंट है कि हमें डॉक्यूमेंट्स किस तरह से स्कैन करके अपलोड करना है, उसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म का जो स्टेटस है वो हम कैसे चेक करेंगे, चेक कर रहे हैं तो नहीं हो रहा है तो कैसे चेक करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म में एडिट हम कैसे करेंगे, मेंबर को हमें कैसे ऐड करना है, क्या सभी मेंबर का डॉक्यूमेंट्स देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा। साथ ही साथ फाइनल सबमिट करने के बाद एप्लीकेशन फॉर्म को कहीं जमा करना है कि नहीं करना है, मतलब वगैरह वगैरह जो है आपसे आपके द्वारा पूछा गया बहुत सारा कमेंट मुझे मिल, मिला है, मैं देखा हूँ। तो हालांकि मैं लाइव भी आया था तो लाइव में काफ़ी सारे लोगों का मैं सवाल मिस कर गया, देख नहीं पाया, जवाब नहीं दे पाया। आ, कम समय था, आधा घंटा आई थिंक कि ट्वेंटी सेवन मिनट में यहाँ पे लाइव आया था, उसमें सभी लोगों का जो है मैं कमेंट का रिप्लाई नहीं कर पाया क्योंकि कमेंट बहुत तेज़ तेज़ चल रहे थे और मैं सभी का कमेंट भी पिक नहीं कर पाया, तो उसके लिए माफ़ कर दीजिएगा। आज इस वीडियो को देख लीजिए, आपका जो भी डाउट होगा वो क्लियर हो जाएगा जहाँ तक मैं समझता हूँ। <coughs> सो, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से पहले मैंने आपको जानकारी दे दिया था कि अगर आप एक साइबर कैफ़े वाले हैं तो जिनके भी नाम से आप Ration Card बना रहे हैं उनके ही नाम से रजिस्ट्रेशन कीजिएगा और उनका जो है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कीजिएगा। अब यहाँ पे सबसे जो पहला डाउट आपके मन में आया है कि जो डॉक्यूमेंट्स देना है वो डॉक्यूमेंट्स किन का देना है, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट्स में मैंने आपको बताया, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं कि आधार कार्ड की छाया प्रति, पासबुक का जो पहला पृष्ठ होता है उसका छाया प्रति और आपका निवास प्रमाण पत्र। निवास प्रमाण पत्र जो है एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए और उसका छाया प्रति आपको पीडीएफ में स्कैन करना है। तीन ही डॉक्यूमेंट्स। अगर पर्सन विकलांग है तो आप उसमें एक सर्टिफिकेट जो होता है, जैसे कि विकलांग सर्टिफिकेट होता है, उसको आप ऐड कर सकते हैं। तो ऐसे चार डॉक्यूमेंट्स को आपको एक ही पीडीएफ ही में स्कैन करना है। वैसे आप साइबर कैफे का दुकान किए हुए हैं तो आप सभी को पता ही है कि एक पीडीएफ ही में किस तरह से मल्टीपल जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसको स्कैन किया जाता है। तो चार डॉक्यूमेंट्स अगर पर्सन विकलांग है, पर्सन विकलांग नहीं है तो तीन documents, Aadhaar card, bank passbook और आपका निवास प्रमाण पत्र एक में आपको स्कैन कर लेना है। बाकी दो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे बच जा रहे हैं। तो इसमें से बहुत सारे लोग कमेंट करके पूछ रहे हैं कि फोटो सिग्नेचर उसी में स्कैन करना है, नहीं, उसको अलग से आपको बॉक्स दिया गया है, परिवार का फोटो अपलोड करने के लिए देख सकते हैं कि इस तरह का बॉक्स दिया गया है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे उनका सिग्नेचर अपलोड करने का जो एक बॉक्स दिया गया है। तो सिग्नेचर और फोटो अलग अलग से आपको अपलोड करना है, जिसका साइज सौ के बी के नीचे रहना चाहिए सिग्नेचर और फोटो का। और तीन डॉक्यूमेंट्स आप स्कैन करेंगे एक ही पीडीएफ में तो उसका जो साइज होगा वो जो है एक एम बी से कम होना चाहिए। तो डॉक्यूमेंट्स इस तरह से आपको अपलोड करना है, बिल्कुल भी आपको मिस्टेक नहीं करना है। अब यहाँ पे एक डाउट और है कि जिनका मान लीजिए जो लोग सिग्नेचर नहीं करते हैं तो क्या उनका हम सिग्नेचर कैसे देंगे। तो सिग्नेचर नहीं करते हैं तो आप उनका थंब लगाकर उस पर अंधेरा करके लिख सकते हैं कि इनका जो है निशान है उसको भी आप अपलोड कर सकते हैं। हालांकि इसके लिए कोई अभी सूचना जारी नहीं किया गया है, लेकिन आप फिलहाल इस्तेमाल इसको कर सकते हैं। तो I think documents के रिगार्डिंग आपका सारा डाउट क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है, किस तरह से स्कैन करना है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि जो भी लोग फॉर्म को फाइनल सबमिट कर देते हैं उनका एप्लीकेशन स्टेटस कैसे चेक करना है। तो देखिए, एप्लीकेशन स्टेटस चेक करने का <laughs> लंबा तो प्रक्रिया है नहीं, आप वीडियो शुरू से अंत तक देखे होंगे तो उसमें मैंने आपको क्लियर करके बता दिया था कि आप किस तरह से एप्लीकेशन का जो स्टेटस है उसको चेक कर सकते हैं। तो जैसे ही आप लॉगिन करते हैं, आपको यूजर नेम पासवर्ड जो मिला हुआ है, लॉगिन करने के बाद आपको डैशबोर्ड में ऊपर देखेंगे कि यहाँ पे जो है अप्लाई के बटन पर जाएंगे ना, तो नीचे देखेंगे कि यहाँ पे जो है एप्लीकेशन स्टेटस का बटन दिया गया है, जिस पर आप क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक जो है आपका एप्लीकेशन का जो स्टेटस होगा आपको बता देगा। अलग से आपको किसी भी तरह का एप्लीकेशन नंबर डालने की या फिर अलग वेबसाइट पर जाने की कोई आवश्यकता नहीं है, आपके डैशबोर्ड में ही फैसिलिटी दे दिया गया है। तो इस तरह से आप अपने एप्लीकेशन स्टेटस को चेक कर सकते हैं बिना लॉगिन। अभी कोई भी ऑप्शन नहीं है जिसके माध्यम से आप अपने एप्लीकेशन को चेक कर सकते हैं, ठीक है, स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्लियर हो गया, दो डाउट मैंने आपका क्लियर कर दिया। अब यहाँ पे तीसरा डाउट था कि एप्लीकेशन जो है उसमें हम एडिट कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, एप्लीकेशन में एडिट करने का ऑप्शन तभी मिलेगा जब तक आप फाइनल सबमिट से पहले रहेंगे, मतलब कि फाइनल सबमिट कर देंगे तो आपको जो एप्लीकेशन में किसी भी तरह का करेक्शन करने का ऑप्शन नहीं दिया जाएगा। तो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से पहले, फाइनल सबमिट करने से पहले आपको पूरा जानकारी एक बार क्रॉस चेक कर लेना चाहिए कि आपने जो जानकारी फिल किया है वो सही है कि नहीं है। क्योंकि यहाँ पे एडिट का जो ऑप्शन है, यहाँ पे जाएंगे तो चार कलम दिए गए हैं, चारों कलम पे क्लिक करके आपने जो भी जानकारी दिया है वो जानकारी सही है कि नहीं है, तो पहले चेक कर लीजिए, उसके बाद ही फाइनल सबमिट कीजिए। फाइनल सबमिट करने के बाद एप्लीकेशन में एडिट करने का कोई भी ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि फैमिली मेम्बर ऐड करते समय किनका किनका डॉक्यूमेंट्स देना है। तो देखिए, फैमिली मेम्बर ऐड कर रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए एप्लीकेंट का मैंने आपको डॉक्यूमेंट्स बता ही दिया, और फैमिली का जो भी नाम आप ऐड करना चाहते हैं तो उसमें किसी भी तरह का आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने की आवश्यकता नहीं है, केवल आधार कार्ड के हिसाब से उनका जानकारी फिल करना है। जैसे कि आधार नंबर, आधार कार्ड पर उनका नाम क्या है, सेम सेम नाम आपको लिखना होगा, और डेट ऑफ बर्थ क्या है, क्या करते हैं। बच्चे जो हैं तो कुछ को करते नहीं होंगे तो उनका जो है आप जीरो जीरो डाल सकते हैं, जो भी मतलब आय वगैरह वगैरह है उसको जीरो कर दीजिएगा, क्योंकि बच्चे तो कमाई नहीं करते हैं। तो इस तरह के सारे कंडीशन है, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे कुछ कमेंट हमें देखने को मिले हुए हैं कि दस साल का जो भी नीचे का लड़का है उनका जो इसमें ऐड नहीं हो रहा है, तो हो सकता है कि साइड में कुछ प्रॉब्लम होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है।
बाद में इसको रिसॉल्व कर दिया जाएगा, क्योंकि जिनके पास भी आधार कार्ड है उनका नाम आप ration Card में जोड़ सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो धीरे धीरे इसका भी अपडेट आ जाएगा तो आपको हम जानकारी दे देंगे, फिलहाल थोड़ा सा वेट आपको करना है। तो यहाँ पे समझ लीजिए कि फैमिली मेम्बर का किसी का भी डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने की आवश्यकता नहीं है, केवल आधार कार्ड के हिसाब से उनका जानकारी भर के और फैमिली मेम्बर को ऐड कर सकते हैं। तो ये भी डाउट आपका क्लियर हो गया। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि फाइनल सबमिट करने के बाद क्या एप्लीकेशन फॉर्म को कहीं जमा करना है। तो देखिए, मैंने कंसर्न डिपार्टमेंट से बात किया, हालांकि वो लोग सही से नहीं बता पा रहे, लेकिन एप्लीकेशन फॉर्म को कहीं भी जमा करने की आवश्यकता नहीं है। जैसे ही आप एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट कर देते हैं तो जो है आरटीपीएस काउंटर के पास यानी कि बीडीओ ऑफिस में चला जाता है, वहाँ से वेरिफिकेशन करके जो भी आपके पंचायत सचिव होते हैं उसके द्वारा वेरिफिकेशन आपके घर पे आकर किया जा सकता है। अगर आप उसके लायक होंगे तो वहाँ से अप्रूवल मिलने के बाद एसडीओ ऑफिस में जाकर आपका जो Ration Card है वो जो है बनाने का काम कर दिया जाता है। अब इसमें समय कितना लगेगा इसके रिगार्डिंग मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने बताया कि तीस से इकतीस दिन लगते हैं इसमें, मतलब सारे काम होने में, लेकिन आगे भी समय लग सकता है या फिर आ, मतलब वो डिपेंड करता है कि किस तरह से आ, जो ऑफिस है वो काम करता है। वैसे तो तीस दिन का जनरली यहाँ पर समय दिया जाता है, आप सभी को पता ही है। आरटीपीएस से भी अप्लाई करेंगे तो तीस ही दिन का आपको समय दिया जाता है, उसके अंदर ही आपको सारा विभाग को सारा काम करना होता है, बट ऐसा कुछ होता नहीं है, समय तो ज़्यादा लग ही जाता है। तो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के बाद कहीं भी आई थिंक डॉक्यूमेंट्स को जमा नहीं करना है, ठीक है, इस बात को ध्यान दीजिएगा, क्योंकि मुझे लगता कहीं जमा करना पड़ेगा। मैंने उनसे बात भी किया तो वो भी क्लियर करके नहीं बताया कि नहीं अभी नया वेबसाइट है तो थोड़ा सा आपको वेट करना है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे जमा नहीं करना है, आप वेट कीजिए एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के बाद, क्योंकि आपने सारा डॉक्यूमेंट्स ऑनलाइन दे दिया है तो फिर हार्ड कॉपी जमा करने का कोई भी मतलब नहीं बनता है। तो ये सारे जानकारी है। इसके अलावा आपके मन में किसी भी तरह का डाउट है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, रिप्लाई करने की हम पूरी कोशिश करेंगे। और नहीं तो आप कहेंगे तो इसके लिए हम टाइम निकाल कर कम से कम एक घंटा का लाइव सेशन करेंगे, उसमें जो है सारा जानकारी आपको क्लियर करके बताएंगे, क्योंकि लाइव आप जो भी क्वेश्चन पूछेंगे उसमें से हम क्वेश्चन पिक करके आपको जानकारी इंस्टेंट दे देंगे। तो आप लोग कहेंगे तो हम एक घंटा समय निकालेंगे आपके लिए और यहाँ पे एक लाइव सेशन करेंगे, जिस लाइव सेशन के माध्यम से आपका जो भी डाउट है उसको क्लियर करने की कोशिश करेंगे। बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी हैं सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।